Hello students, welcome back to my channel. तो बेटा आज हम करेंगे chapter eight, that is introduction to trigonometry. ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सिर्फ 10th क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, आपकी क्लास 11th में भी ये चैप्टर है, 12th में भी है और बाकी हायर क्लासेस में भी ये चैप्टर है। बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है। स्टूडेंट इसको जनरली क्या टफ सोचते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप स्टार्टिंग से इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करोगे तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बेटा ट्रिग्नोमेट्री जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है। ट्रिग्नोमेट्री ये ग्रीक वर्ड से ड्राइव किया गया है, तीन शब्दों के मेल से बना है ये। इसमें थ्री वर्ड्स हैं जिनको कंबाइन कर रखा है, ट्री प्लस गोनो और एक है हमारा लास्ट वाला मेट्री। ट्री आप सबको पता है, tri stands for three, tri means three, gono means sides and metry means measure, means जो थ्री साइड्स को मेजरिंग से रिलेटेड है ये। जैसे हमारी ट्रायंगल की है, थ्री साइड्स होती हैं। देखो ये हमें ट्रायंगल गिवन है ए बी और सी। अब क्या है बेटा, ये राइट एंगल है एट बी, ठीक है। अब क्या है, ट्रिग्नोमेट्री स्टडी होती है किस चीज़ की? It is the study of relationship between angles and sides of triangle. अगर आप इसको डिफाइन करेंगे तो कैसे डिफाइन करोगे? It is, it is the study of relationship between, relationship between sides and angles of triangle, ठीक है। उनके बीच में हमें एक रिलेशन बना के दिए देती है। तो जैसे बेटा ये जो हमारी ट्रायंगल है, इसको मैं दोबारा से रिपीट कर देती हूँ। इधर ट्रायंगल है हमारी ए बी सी, तो राइट एंगल हमें गिवन है बी पर है। ऑब्वियसली ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूज क्या होता है बेटा, लॉन्गेस्ट साइड को हम क्या बोलते हैं, हाइपोटेन्यूज। तो इसकी लॉन्गेस्ट साइड हमें 90 के सामने ही रहती है ये, तो क्या है ये हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगा, इसमें हमारा हाइपोटेन्यूज तो पता है ए सी है, this is the longest side, ठीक है। अब ट्रिग्नोमेट्री क्या है, रिलेशन बताती है एंगल्स और साइड के बीच में, ठीक है। तो हमेशा इस 90 डिग्री की बात तो नहीं हो सकती है, हमारे ये 90 डिग्री का है तो एंगल ए और ये जो एंगल सी है बेटा ये क्या है, एक्यूट एंगल है, ठीक है। ये दोनों एक्यूट एंगल है, बी आपका 90 डिग्री है। तो अब हमें जो भी क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे उसमें क्या होगा, एक एंगल गिवन होगा और हम उसी एंगल के बेस पे पूरा क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। Let us suppose angle A is given to us, ठीक है। मुझे एंगल ए गिवन है तो मैं इसी से रिलेटेड बात करूंगी।
तो बेटा कैसे, देखो मुझे एंगल ए गिवन है। अब देखो ये एंगल, जो एंगल हमें गिवन होता है ये काफ़ी चीज़ें डिसाइड करता है, ठीक है। अब आप सो-, मैं बोलूँ for angle A what is the perpendicular, आप बोलोगे B C is the perpendicular, and for angle C what is the perpendicular, आप फिर से कहोगे 90 डिग्री ये है तो आप बी सी परपेंडिकुलर होगा ए बी पे, ऐसा नहीं है। तो बेटा जो भी एंगल हमें ट्रिग्नोमेट्री में गिवन होगा फॉर एंगल ए, जब हम एंगल ए की बात करेंगे तो एंगल ए के सामने वाली साइड को हमें कंसीडर करना है परपेंडिकुलर। तो एंगल ए के जस्ट सामने से ऐसे देखो एक बार क्या है, साइड है B C, for angle A B C is perpendicular, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया मैंने बी सी इज परपेंडिकुलर, ठीक है। अब देखो बी सी एंगल ए के लिए हमें बी सी परपेंडिकुलर है, ठीक है। अब हाइपोटेन्यूज तो ऑलरेडी मैंने बता दिया, लॉन्गेस्ट साइड को बोलते हैं, दैट इज ए सी। अब बात आती है बेस किसको कंसिडर करेंगे, तो जो एंगल हमें गिवन होगा उसकी adjacent side, angle A given है तो उसकी एडजेसेंट साइड है ए बी, तो ये हमारा होगा बेस, तो ए बी यहाँ क्या हो जाएगा, बेस, ठीक है। अब देखो किसी भी गिवन ट्रायंगल के लिए हमें क्या क्या करना पड़ेगा बेटा। सबसे पहले है परपेंडिकुलर क्या होगा उस ट्रायंगल में, तो परपेंडिकुलर होगा साइड ऑपोजिट टू एंगल। जो भी एंगल हमें गिवन होगा उसके जो अपोजिट साइड होगी उसको हम परपेंडिकुलर कंसीडर करेंगे, ठीक है। फिर है बेस की बात है, बेस क्या होगा बेटा, तो क्या लिखेंगे, side adjacent side to angle, adjacent side to angle. ये जो एंगल है वो गिवन होगा, तो मैं आप ब्रैकेट में डाल देती हूँ गिवन एंगल के लिए होगा। आपको हाइपोटेन्यूज लिखने की तो ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि आपको पता है लॉन्गेस्ट साइड होती है, ये हमारी क्या होगी, लॉन्गेस्ट साइड, ठीक है। यहाँ से ये क्लियर हो गया। अब बेटा मुझे ये एंगल ए गिवन था, आपको यहाँ से ये चीज़ क्लियर है। आप जस्ट एक बार आप बताने की कोशिश करो, सेम ट्रायंगल है A B C, again 90 degree B पे गिवन है। For angle C what is the perpendicular, for angle C what is the perpendicular, तो मैंने बोला side opposite to angle, C है एंगल, इसके जस्ट अपोजिट साइड है ए बी, तो यहाँ हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा A B. And what is the base, adjacent side through to angle. अब देखो एडजेसेंट साइड कौन सी है, ये वाली है, ये तो हमारी हाइपोटेन्यूज है, तो एडजेसेंट साइड क्या होगी, B C is the base, hypotenuse आपका ए सी ही रहेगा। तो मेनली होता है डिसाइड करना परपेंडिकुलर क्या लेना है हमें और बेस क्या लेना है किसी ट्रायंगल। आई थिंक ये आपको क्लियर है। अब बेटा सवाल ये उठता है कि हम ट्रिगोनोमेट्री क्यों पढ़ते हैं, ट्रिग्नोमेट्री इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर क्यों है और ये हायर क्लासेस में भी इतना इंपॉर्टेंट क्यों इसको कंसिडर किया गया। तो बेटा देखो ये क्या है, स्टडी है हमारी relationship between sides and angles of triangle. तो इससे आप काफ़ी सारी चीज़ें हमारे देखो, ये आपको कुतुब मीनार दिख रही है, ठीक है। आप क्या है, यहाँ खड़े हो, आप यहाँ खड़े खड़े इसकी हाइट को मेज़र कर सकते हो बिना किसी भी मेजरिंग टेप या और कोई डिवाइस यूज़ किए हुए। आप सोच रहे होंगे कैसे? यस, ट्रिग्नोमेट्री ने इसे बहुत ही ईजी कर दिया है। तो देखो बेटा, आप यहाँ खड़े हो, ये इन्होंने डैश डैश वाली लाइन आपके हेड से ली गई है और ये आपकी हाइट है। आपको अपनी हाइट तो पता होगी, तो ये इसमें से पूरी हाइट में से जो यहाँ से लेके यहाँ तक हाइट उसमें से सब्ट्रैक्ट करनी पड़ेगी। तो इसलिए देखो, आप अपने आँखों से जो कुतुब मीनार है इसके टॉप को देख रहे हो, तो ये आपके इधर से और इधर से देखो कुछ ना कुछ एंगल बन रहा है, ठीक है। तो ये आपका एंगल जो बन रहा है वो आपको नोन होगा कि आप कितने डिग्री एंगल से उसको देख रहे हो, ठीक है। फिर आपको ये पता है मैं कुतुब मीनार से कितने डिस्टेंस पर खड़ा हूँ, ठीक है। ये डिस्टेंस आपको पता है, आपको एंगल पता है। अब इन दो चीज़ों के पता रहने से ही आप बिना किसी मेजरिंग डिवाइस के इसकी हाइट को कैलकुलेट कर कर सकते हो और ये सब पॉसिबल हुआ है ट्रिग्नोमेट्री। देखो ये एक तरह से ट्रायंगल बन गया ना, ये एक परपेंडिकुलर हो गई, ये 90 डिग्री, फिर ये देखो एक साइड ये हो गई हमारी और एक ये, तो ट्रायंगल बन गई है और वो ट्रिग्नोमेट्री हमें यही सिखाती है, ठीक है। सेकंड एग्जाम्पल में देखो, NCERT का ही सेकंड एग्जाम्पल है। इसमें क्या गिवन है बेटा, इसमें एक लड़की है अपनी बालकनी में बैठी हुई है, ठीक है। ये बिल्डिंग की कुछ ना कुछ हाइट है जो कि नोन होगी कि ये जो इसका फ्लैट है वो ग्राउंड सरफेस से कितना ऊपर है, हाइट गिवन होगी। अब बिल्डिंग स्ट्रेट है तो ये एक तरह से ये परपेंडिकुलर हो गया ना 90 डिग्री। अब देखो ये एक रिवर है, ये ब्लू ब्लू कलर में जो है रिवर गिवन है, ये टेंपल है, टेंपल के स्टेयर्स पे छोटा सा यहाँ एक फ्लावर पॉट रखा हुआ है। ये लड़की इस फ्लावर पॉट को देख रही है। अब ये क्या कैलकुलेट करना चाह रही है कि what is the width of river, river के विड्थ को ये कैलकुलेट करना चाह रही है। यस, ट्रिग्नोमेट्री से यूज़ करेगी, आपको इसको पता है ये कितने डिग्री एंगल से इसको देख रही है और साथ में अपनी बिल्डिंग की हाइट पता है, तो ये क्या निकाल सकती है यहाँ बैठे बैठे, ये विड्थ ऑफ रिवर निकाल सकती है, साथ में ये ये वाला डिस्टेंस भी ये निकाल सकती है, ठीक है। तो इसीलिए इस टाइप से बिल्डिंग, किसी बिल्डिंग की हाइट, टावर या और भी बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, उन सब में हम इस कॉन्सेप्ट का ही यूज़ करेंगे ट्रिग्नोमेट्री का। तो बेटा ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। अब बात आती है कि ये चीज़ें हम कैसे मेज़र करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज़ के बारे में पढ़ना पड़ेगा। अब ये ट्रिग्नोमेट्री रेशियोज़ क्या होते हैं, फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं, ठीक है। तो क्या होते हैं बेटा ये, तो देखो ये एक, एक तरह से साइड का रेशो है, जैसे ट्रायंगल की हमारी तीन साइड है ए बी सी। अब आपको मैं एंगल ए की बात करूंगी, ठीक है, एंगल ए के बारे में मैं एंगल ए को ही कंसिडर कर रही हूँ स्टार्टिंग में, हर जगह मैं एंगल ए ही लेके चल रही हूँ। तो फॉर एंगल ए, ये इधर 90 डिग्री है, आपको बताया मैंने एंगल ए के जस्ट सामने वाली साइड होगी मेरी परपेंडिकुलर, तो ये हमारा हो गया है perpendicular. And adjacent side, this is our base and this is our hypotenuse, ठीक है। ये आपको मैंने पहले ही समझा दिया कैसे मैंने इनको कंसिडर किया है, ठीक है बेटा। अब देखो हमारा जो पहला ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो होता है साइन, सेकंड है कोस, लेकिन ये कैसे आए याद करने के लिए एक ट्रिक आप यूज करेंगे, दैट इज पंडित बद्री प्रसाद, ये प्रसाद होता है, प्रसाद कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पी हमें लेना है। हर हर बोले, पंडित है तो हर हर बोल रहा है, ठीक है, डिवाइड का निशान लगाएंगे। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इनके फर्स्ट फर्स्ट वर्ड को एक्सट्रैक्ट कर लेना है। मैं यहाँ अलग से करके दिखा रही हूँ, देखो पंडित का पी डिवाइडेड बाई हर का एच, फिर बद्री का बी, हर का एच, फिर प्रसाद, प्रसाद का पी और बी का, अ, भोले, अ, बोले का बी, ठीक है। ये क्या हो गया, ये पी क्या है बेटा, P stands for perpendicular, H stands for hypotenuse and B stands for base. तो perpendicular upon hypotenuse, that is base upon hypotenuse, perpendicular upon base, ये साइड का रेशियो है। और इसी साइड के रेशियो को हम नया नाम दे देते हैं ट्रिग्नोमेट्री में, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज को नाम देते हैं साइन, और एंगल ए की बात हो रही है इसलिए मैंने लगाया है साइन ए। अब आप सोच रहे हैं साइन ए क्या है, sine A is nothing but it is the ratio of perpendicular upon hypotenuse. Triangle की दो साइड का जो रेशियो है उनमें साइड आपकी कौन कौन सी लेनी है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज, उन दोनों का आपस में हमें डिवाइड करना है, वो हमारा आ जाएगा साइन ए, ठीक है। तो फर्स्ट ट्रिग्नोमेट्री रेशियो होता है हमारा, इसको पूरा लिखते हैं साइन ऑफ ए, ठीक है, साइन ऑफ ए। और हम इसे क्वेश्चंस में कैसे लिखेंगे बेटा, सिंपल साइन है, ठीक है, साइन ऑफ ए, इसको क्वेश्चन में हम लिखना है हमें सिंपल साइन ए। अब ये साइन है, मैंने अभी भी बताया बेटा किसके इक्वल है, ये है P by H. P by H means ratio of perpendicular divided by hypotenuse. जब हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे, जो भी लेंथ होगी वो हमें, आ, गिवन होगी या हमें फाइंड आउट करनी पड़ेगी, उनको दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमें साइन ए की वैल्यू मिल जाएगी। अब इस केस में बेटा देखो, जो हमारा फर्स्ट केस है, जो हमने डाय-, अ, डायग्राम बनाई है, उसमें परपेंडिकुलर क्या है बेटा, बी सी, तो साइन ए किसके इक्वल हो जाएगा? बी सी अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या बेटा? ए सी। तो यहाँ से इस तरीके से हम इसको निकाल सकते हैं। सेम एज इट इज हमारा second trigonometric ratio that is cosine. Second है कोसाइन ऑफ एंगल ए, और उसको लिखेंगे हम कैसे? कोस ए। ठीक है, क्वेश्चंस में आपको लिखना है कोस ए शॉर्ट फॉर्म में। अब ये किसके इक्वल होगा? सेकंड ट्रिग्नोमेट्री रेशियो है, ये हमारा कोस ए। ये आएगा कैसे? ये आएगा बे, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज से, उन दोनों को डिवाइड करने से। तो that is base upon hypotenuse. ठीक है बेटा, इतना हमारा आ गया। दो ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हो गए, तो कोस ए की वैल्यू इस ट्रायंगल में क्या आएगी? बेस क्या है बेटा? ए बी। हाइपोटेन्यूज क्या है बेटा? ए सी। निकाल सकते हैं आप इजीली, बिल्कुल। Then the third trigonometry ratio is tangent. What is this? Tangent. Tangent of angle A, और we can write it tan, tan A. ठीक है, इसको टेन ए हम रीड करेंगे। टेन ए क्या हो जाएगा बेटा? ये है थर्ड ट्रिग्नोमेट्री रेशियो ना, tangent. This is the ratio of perpendicular upon base. This is the ratio of tangent क्या होगा? Ratio of perpendicular by base. तो ये देखो इस ट्रायंगल में हमारा परपेंडिकुलर क्या है? Perpendicular is B C and what is base? A B. ये फर्स्ट थ्री ट्रिग्नोमेट्री रेशियो आपने अच्छे से समझ लिए हैं, उम्मीद यही है। ठीक है बेटा, यहाँ से हमारा टेंजेंट ए क्या आ गया है? ये आ गया हमारा B C upon A B. Done. यहाँ से देखो इस पर्टिकुलर डायग्राम के लिए, ठीक है, आपको एंगल उसमें कुछ सी गिवन होगा तो सी के कॉरस्पॉन्डिंग हमने परपेंडिकुलर फाइंड आउट करना पड़ेगा, फिर उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें बेस, तो वो अलग आएगा। ठीक है, अब हम ट्रिग्नोमेट्री रेशियो है, तीन ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हम कर चुके हैं बेटा, और फोर्थ वन की बात करते हैं। फोर्थ वन है cosec, uh, cos, uh, cosecant of angle A, और शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे इसको कोसेक। क्या लिखेंगे? कोसेक। अब बेटा ये जो कोसेक है ये किसके इक्वल आएगा? कोसेक ए। ये जो कोसेक ए है ना बेटा, ये, ये हमारे तीन ट्रिग्नोमेट्री रेशियो हैं। अब इनका रेसिप्रोकल लेना है हमें, इन तीनों के रेसिप्रोकल। तो कोसेक ए जो है वो रेसिप्रोकल है साइन ए का, मीन्स रेसिप्रोकल है तो इसको मैं कैसे लिखूंगी? रेसिप्रोकल है तो मैं इसको लिखूंगी वन अपॉन साइन ए। उल्टा भी ट्रू होगा, साइन ए का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? कोसेक ए। तो कोसेक ए बेटा किसका रेसिप्रोकल है? साइन ए का। अब साइन ए का रेसिप्रोकल है तो क्या हो जाएगा? साइन तो हमारा पी बाई एच है, कोसेक क्या हो जाएगा? रिवर्स, इसको रेसिप्रोकल कर दो तो एच ऊपर चला जाएगा, पी नीचे, इसको रेसिप्रोकल कर दिया है तो एच अपॉन पी। तो सिंपल ये क्या हो गया? It is a ratio of hypotenuse divided by perpendicular. ठीक है, इसको मैं इधर लिख दूं, कॉसेक ए, मैं बार बार हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर इसलिए नहीं लिख रही हूँ, अब तक आपको याद हो गया कि एच स्टैंड्स फॉर हाइपोटेन्यूज। यहाँ से हमने ये वैल्यू निकाल ली है। Then we are talking about the fifth one, ठीक है। फर्स्ट साइन का रेसिप्रोकल होता है कॉसेक, कॉसेक का रेसिप्रोकल साइन, ये दोनों ट्रू होंगे, एक दूसरे के ये रेसिप्रोकल हैं। Fifth one is secant, secant of angle A, और शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे इसको सेक ए, एस ई सी, ठीक है, सेक ए। ये बेटा किसका रेसिप्रोकल होगा, ये होगा कोस का रेसिप्रोकल, तो this is equals to one upon cos A, क्योंकि रेसिप्रोकल इसलिए वन बाय लिखा। अब देखो ये किसके इक्वल होगा, कोस तो हमारा है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो सीकेंट क्या हो जाएगा, hypotenuse upon base, that is H upon B, ठीक है। Secant A, it is the ratio of hypotenuse divided by base. अब बात करेंगे सिक्स और लास्ट ट्रिग्नोमेट्री रेशियो की। ये है हमारा टेंजेंट का रेसिप्रोकल, तो इसको बोलेंगे टेंजेंट। तो देखो कोटेन, कोटेंजेंट, नाम ही इसका क्या है, कोटेंजेंट ऑफ एंगल ए, और सिंपली इसको लिखेंगे कोट ए, टेन कोट, ऐसे देखो टेन कोट जुड़ रहा, जुड़ रहा है ना, तो कोट किसका रेसिप्रोकल है, टेन का। अब टेन क्या हो, होता है बेटा, परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय बेस, तो ये क्या हो जाएगा, बेस डिवाइडेड बाय परपेंडिकुलर, तो कोट ए हो गया बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। आपको ये सब इतना नहीं याद रहता है तो आपको सिंपली क्या याद रखना है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये आपको लाइन याद रहेगी और इनके स्टार्टिंग के वर्ड को लिख लेना है, पूरा नहीं लिखेंगे, पंडित, पंडित का पी, बद्री का बी, इस तरीके से लिखेंगे। और आपको पता है जो, जो एज इट इज रेशियो आएंगे वो क्या आएंगे हमारे, साइन, कोस और टेन। और उसके बाद तीन जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो वो उनका रेसिप्रोकल है, साइन का रेसिप्रोकल है कॉसेक, और कोस का रेसिप्रोकल है कोसी, सीकेंट, टेंजेंट का रेसिप्रोकल है कोटेंजेंट, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे छः के छः ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो मैंने आपको बता दिए हैं कैसे निकालना है। अब लेंथ तो क्वेश्चन में हमें गिवन होगी। तो बेटा इनमें से कुछ एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं ना, मैं पेयर में लिख देती हूँ, जैसे साइन ए, ठीक है, ये किसके इक्वल होगा बेटा, वन अपॉन कॉसेक ए के, ठीक है, ठीक है। और कॉसेक ए क्या हो जाएगा, वो तो मैंने भी बताया ना, कॉसेक ए क्या होगा, साइन का रेसिप्रोकल। ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं बेटा, साइन कोसेक का, कोसेक साइन का, ठीक है। मैंने पेयर में लिख दिया कि ये दोनों एक दूसरे। फिर बात आती है हमारे सेकंड की। सेकंड था हमारा trigonometric ratio cos A, cosy, cosine A था ना, तो उसको शॉर्ट फॉर्म में कोस ए लिखा था, वो किसके इक्वल है बेटा, रेसिप्रोकल ऑफ सीकेंट ए, या सी, सीकेंट ए किसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, कोस ए। ये फार्मूले बहुत ज़रूरी हैं, आप Class 10th में पहली बार पढ़ रहे हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, एक दो बार इसको थोरोली रीड करोगे याद हो जाएंगे।
थर्ड बात करेंगे हम टेंजेंट। टेंजेंट होता है कोट का रेसिप्रोकल, तो वन बाई कोट ए, या कोट ए को हम क्या लिखेंगे, रेसिप्रोकल ऑफ टेंजेंट, एक दूसरे के रेसिप्रोकल है ना, तो इस तरीके से one two three four five six. आप वैसे याद कर लो sine cosec cos sec tan cot, इस तरीके से आपको ये चीज़ें याद हो जाएंगी। जो ट्रिग्नोमेट्री रेशियो है बेटा, ये कैसे ना कैसे करके रिलेटेड होते ही हैं, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन होता है, इनको, अ, करते हो ना तो एक दूसरे में कन्वर्ट होते ही रहते हैं। अगर आप ठीक से नहीं इनको आइडेंटिटी लगाओगे तो बहुत लास्ट जो एक्सरसाइज है बहुत इंटरेस्टिंग है, तो उस तक करने के लिए हमें साफ फॉर्मूले याद होने चाहिए। एक बेटा आती है टेंजेंट ए। टेंजेंट ए और किसके इक्वल होता है? टेंजेंट जो होता है ना हमारा बेटा, ये रेशियो होता है sine A upon cos A. कैसे कराती हूँ, टेंजेंट होता है reciprocal, tangent it is equal to the ratio of sine and cos, ठीक है। अभी करा रही हूँ मैं कैसे ये आया है, ठीक है। फिर आता है कोट की बात। अब कोट क्या होता है बेटा, देखो cot is the reciprocal of tangent, तो कोट क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स कर दो ना, कोट क्या हो जाएगा, टेंजेंट का रेसिप्रोकल, तो देखो ये उल्टा हो जाएगा, तो ऊपर आएगा कोस ए, नीचे आएगा साइन ए। तो बेटा टेंजेंट जो है मैंने बोला आपका, जो इधर मैं करके दिखा रही हूँ, टेंजेंट, टेंजेंट ए किसके इक्वल मैंने बोला है, ये है sine A divided by cos A के। कैसे, ठीक है, तो देखो साइन क्या है मेरा, साइन क्या है, देखो इधर परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज दिख रहा है ना आपको, perpendicular upon hypotenuse whole divided by cos, cos क्या है बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। अब देखो ये इसके पूरे के नीचे तो क्या हो जाएगा, P by H whole divided है तो ऊपर जाके रिवर्स हो जाएगा इसका रेसिप्रोकल, ठीक है। तो एच से एच कट गया बेटा, सिंपली आपके पास क्या बचा, perpendicular upon base, that is P by B. Tangent होता क्या है, देखो ये रही टेंजेंट की वैल्यू, ये होती है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अब मैंने इधर इसको तो भूल ही जाओ कि कैसे आया, ठीक है। मैंने सिर्फ साइन और कोस को आपस में डिवाइड किया और दोनों को डिवाइड करने के बाद मुझे मिला पी बाई बी, और पी बाई है क्या एक्चुअल में, ये टेंजेंट है, तो हो गया ना प्रूफ कि sine A by cos A क्या होता है, टेंजेंट ए। इसी तरीके से आप क्या प्रूव कर सकते हो, कोट ए। कोट क्या होता है, कोस डिवाइडेड बाई साइन। इसी तरीके से आप प्रूव करके देख सकते हो। अगर आपको अभी भी डाउट है तो कोट ए, सी ओ टी है ये, cot A is equal to cos upon sine, same value आएगी। तो बेटा सारे फॉर्मूले मैं एक साथ करा देती हूँ क्योंकि एक्सरसाइज 8.1, 8.2, 8.3 में ये कहीं ना कहीं यूज़ हो रहे हैं। तो आज हम सारे फॉर्मूलाज कर लेते हैं ताकि आप एक ही दिन में सारे फॉर्मूलाज रिवाइज कर लो, फिर हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे। तो उसके बाद आता है बेटा trigonometry ratios and complementary angles, ठीक है। आपको घबराना नहीं है, फॉर्मूले बहुत ईजी हैं, आप दो तीन बार रीड करके देखो बस। इसमें क्या होता है, यहाँ से भी मैं पेयर के फॉर्म में लिख रही हूँ। तो बेटा ये होता है हमारा साइन नाइन्टी माइनस ए, ठीक है, नाइन्टी माइनस ए, नाइन्टी की वजह से चेंज होता है, नाइन्टी की वजह से चेंज होता है, तो नाइन्टी की वजह से साइन किस में बदलेगा, कोस में, ठीक है।
साइन ने 90 की वजह से, साइन 90 की वजह से बदल गया कोस में। अब कोस भी क्या करेगा, 90 की वजह से चेंज, अपना रंग बदलेगा और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, साइन में। ठीक है, ये याद करने के लिए मैं फनी वे में बता रही हूँ आपको। फिर है बेटा टेंजेंट 90 माइनस ए, टेन कोट के साथ चेंज होता है, तो टेन किसमें कोट चेंज हो जाएगा, कोट में। और टेन कोट में हो गया तो कोट बोल रहा है मैं भी 90 की वजह से तुम्हें किसमें बदल दूंगा, टेंजेंट में, तो ये टेन में चेंज हो गया है। थर्ड पेयर आ गया, बच गए कौन, सीकेंट और कॉसेक, वो भी आपस में ऐसे ही हैं। तो कॉसेक बोल रहा है मैं 90 की वजह से बदल रहा हूँ किसमें, सीकेंट में, सेके में। सेक ए भी बोल रहा है 90 की वजह से मैं तुम्हें किस में बदल देता हूँ, कॉसेक में। ठीक है, तो ये छः फॉर्मूले हो रहे हैं, देखने में बहुत लेंदी हो रहे हैं लेकिन है बहुत ईजी। ठीक है बेटा, अब जो लास्ट आती है वो है हमारी एक टेबल बनानी, जिससे कि हमें साइन, अब हम हर जगह क्या लिख रहे हैं, ऐसे लिख रहे हैं ना, sine of A cos of A, ये तो हमेशा ए तो नहीं होगा, कभी हमें दे रखा होगा साइन ज़ीरो डिग्री, कभी cos thirty, tangent forty five, cot ninety degree, क्योंकि हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो हमें उन इन एंगल्स पर हमें इनके पर्टिकुलर वैल्यू वैल्यू भी तो पता होनी चाहिए। साइन ज़ीरो डिग्री किसके इक्वल है, कोस थर्टी किसके इक्वल है, तो इसके लिए हमें एक टेबल बनानी आनी चाहिए, वो मैं आपको सिखाती हूँ और मैं यही बोलूँगी आप उस पूरी टेबल को ओरली लर्न कर लें। तो जिस टेबल की मैं बात कर रही हूँ ना बेटा, वो ये वाली टेबल है। ठीक है, ये टेबल हमें बनानी आनी चाहिए और ये वैल्यूज़ भी हमें सारी याद रहनी चाहिए। तो दिखने में बहुत कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन ये बहुत ईजी है, मैं बताती हूँ कैसे। ठीक है, तो आप इस तरीके से ले लेंगे। ठीक है, इधर मैंने लिख दिया एंगल ए। एंगल ए क्या क्या हो सकता है, zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree. इसकी वैल्यूज़ इन बिटवीन भी होती हैं और इससे ज़्यादा भी होती हैं। ठीक है, तो Class 10th में सिर्फ आप जो वैल्यूज़ आपको यहाँ गिवन है इसी से आपको क्वेश्चन आएगा, इलेवेंथ में आपको बाकी निकालना है तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है, सिर्फ आप इन पर्टिकुलर वैल्यूज़ पे ही इन सब की वैल्यू निकालोगे। फिर इधर लिखेंगे sine, cos, tangent, cosec, secant and cot. अब जो आपका मेन स्टेप है वो करना क्या है, तो सबसे पहले आप क्या क्या लिखेंगे बेटा, या ज़ीरो डिग्री दिख रहा है ना आपको, तो ज़ीरो डिग्री के सामने लिखेंगे ज़ीरो, काउंटिंग तो है याद सभी को ना, तो ज़ीरो वन टू, ज़ीरो से लेके नीचे काउंटिंग शुरू कर देंगे, zero one two, then two के बाद थ्री, फिर फोर। ये फर्स्ट स्टेप है। इसके बाद आपको हर सारों को किससे डिवाइड करना, divide by four, divide all them by, divide all of them by four कर दिया आपने, डिवाइड काउंटिंग लिखी, फोर से डिवाइड कर दिया। अब लेना है इनका स्क्वायर रूट, सभी के ऊपर लगा दो स्क्वायर रूट इस तरीके से।
अब जो सॉल्व होता है उसको सॉल्व करेंगे, जो नहीं होता उसको ऐसे रखेंगे। ज़ीरो बाई फोर, ज़ीरो को किसी से भी डिवाइड करो फिर स्क्वायर रूट लो, कोई फर्क नहीं पड़ना, तो डायरेक्टली क्या आ जाएगा, ज़ीरो। मैं इधर लिख रही हूँ वैल्यू ना, क्योंकि इधर कैलकुलेशन पार्ट है, ज़ीरो आ गया। अब बेटा देखो वन अपॉन फोर, वन या चाहो तो आप ऐसे लिख दो root one upon root four, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो रूट वन तो वन ही रहेगा और रूट फोर क्या हो जाएगा, टू, रूट फोर क्या हो जाएगा, टू। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, वन बाय टू। यहाँ ये कैंसिल हो रहा है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो सिंपली क्या बचा, one upon two under root. फिर वही बात आती है बेटा, रूट वन तो वन ही रहेगा, लेकिन नीचे टू पर क्या आ जाएगा, रूट। तो इसको हम लिखेंगे root one by two whole root. तो रूट ऊपर वाले का वन का रूट तो वही रहेगा वन, फिर इसके ऊपर रूट लगाए तो वन अपॉन रूट टू आ गया। यहाँ देखो, यहाँ हम देखो दोनों का अलग अलग रूट करें, चलो करके देखते हैं। रूट थ्री में तो कोई चेंज नहीं हो सकता, तो that will remain root three, but root four किस में हो जाएगा, रूट फोर की वैल्यू होती है बेटा टू। ये देखो वन, फोर वन ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, वन, वन का अगर रूट ले भी लिया तो क्या हो गया, वन ही रहेगा ना। तो हमारे साइन जीरो की वैल्यू आ गई जीरो, थर्टी पे वन बाय टू, फिर one by root two, root three by two और वन। ये वाली वैल्यू अगर बेटा आप ओरली लर्न कर लोगे ना, तो आपको पूरी टेबल की वैल्यू ओरली लर्न हो जाएँगी, ठीक है। देखो कैसे आपको ये वैल्यू लर्न है। अब साइन और कोस, ठीक है, ये एक दूसरे से बिल्कुल उल्टे होते हैं। जो साइन जीरो पे होगा वो कोस नाइन्टी पे होगा, ठीक है। तो इनको नीचे से लिखना शुरू कर दो, नीचे नीचे से इनको ऊपर ले जाना शुरू कर दो। तो यहाँ पर आएगा वन, फिर वन के बाद क्या है बेटा, रूट थ्री बाई टू, फिर यहाँ रूट थ्री बाई टू लिख दिया, यहाँ पर आएगा वन अपॉन रूट टू, फिर ये वाली वैल्यू लिखेंगे वन अपॉन टू, फिर लिखेंगे ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से आपको कोस की वैल्यू पता चल गई। कुछ नहीं करना, आपको नीचे से इनको ऊपर लेके जाओ, लिख दिया। अब बात आती है टेन की। तो बेटा मैंने क्या बोला था, टेन किसके इक्वल है, टेंजेंट आपका इक्वल है साइन डिवाइडेड बाय कोस, तो वही वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो sine A upon divided by cos A, ये है ना डिवाइडेड बाय कोस ए, ठीक है। तो ठीक है बेटा, इसको करते हैं अब हम। तो देखो साइन की वैल्यू क्या है बेटा, ज़ीरो, और कोस की यहाँ क्या वैल्यू है, one, zero by one zero आ गया, सॉल्व। ये टेंजेंट किसकी वैल्यू होगी, ज़ीरो की। अब यहाँ निकालनी है, ये देखो मैंने सॉल्व करके इधर लिखा है। तो साइन थर्टी की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, one by two divided by cos thirty, cos thirty कितना, रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो अभी इसको कैसे लिखेंगे, वन बाई टू, अब ये होल डिवाइडेड बाई है ना, तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो अपॉन में क्या हो जाएगा ये two upon root three, two से टू कैंसिल हो गया बेटा, सिंपली क्या बचा वन अपॉन रूट थ्री, तो क्या बचा one upon root three. Calculation में हटा देती हूँ, क्योंकि बाद में आपको दिक्कत आएगी, गोचू पोचू दिखेगा, ठीक है। वन अपॉन क्या आ गया, टेंजेंट थर्टी की वैल्यू आ गई है वन अपॉन रूट थ्री। यहाँ से देखते हैं, ये हमारी साइन थर्टी की वैल्यू है one upon root two divided by cos thirty भी वन अपॉन रूट टू है, ये तो पूरा ही कैंसिल हो गया ना, दिख रहा है सेम सेम कैंसिल, तो क्या आएगा टेंजेंट फोर्टी फाइव हो जाएगा हमारा वन, क्योंकि देखो बेटा इसको जब ऊपर लेके जाओगे ना तो ये क्या हो जाएगा रूट टू बाई वन, तो रूट टू से रूट टू कैंसिल, वन से वन कैंसिल। चलो करके दिखाते हैं कैसे। One upon root two whole divided by one upon root two, ठीक है। तो अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा one upon root two multiply, नीचे से उल्टा हो जाएगा तो आएगा root two by one, root two से रूट टू कैंसिल हो गया तो हमारा क्या आ गया वन। नेक्स्ट आते हैं हम टेंजेंट सिक्सटी की वैल्यू निकालने के लिए। टेंजेंट सिक्सटी, तो उससे पहले साइन सिक्सटी क्या है हमारा, साइन सिक्सटी है रूट थ्री बाई टू। अब ये बेटा होल डिवाइडेड जाएगा, फिर ऊपर जाके रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ये वन बाई टू जब इसके नीचे है, ठीक है, वन बाई टू इसके नीचे है तो ऊपर जाके क्या होगा, मल्टीप्लाई में जाएगा तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, देखो टू बाई वन में टू से टू कट गया तो ये कितना आ गया है रूट थ्री, ठीक है, कितना आ गया है ये रूट थ्री। मैं इसको हटा देती हूँ, ठीक है। देन हम देखो यहाँ पर ये बहुत ज़रूरी चीज़ आ गई है, साइन नाइन्टी तो कितना है वन और कोस नाइन्टी क्या है ज़ीरो। डिनोमिनेटर में कभी भी ज़ीरो नहीं आता है, इनकेस अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो आता भी है तो वो चीज़ क्या बोलते हैं, नॉट डिफाइंड। डिनोमिनेटर में कभी ज़ीरो नहीं होना चाहिए, तो वन बाय ज़ीरो की वजह से ये क्या आ गया है, इस चीज़ को हम बता ही नहीं सकते हैं क्या है, तो इसको बोलेंगे नॉट डिफाइंड. और इसको लिखेंगे कैसे, इन्फिनिटी। क्या लिखेंगे बेटा इसको, इन्फिनिटी, ठीक है। अगली ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो की बात करेंगे, दैट इज कॉसेक। अब कोसेक क्या है, कोसेक है बेटा reciprocal of sine. Reciprocal of sine means one upon value of sine. तो one upon value of sine क्या है, ज़ीरो। ओहो ये क्या हो गया, ये अगेन वन अपॉन ज़ीरो आ गया। डिनोमिनेटर में ज़ीरो आते ही हम लिखेंगे नॉट डिफाइंड, जहां भी डिनोमिनेटर में ज़ीरो होगा उसको लिखेंगे नॉट डिफाइंड। अब इसका रेसिप्रोकल करो, साइन थर्टी की वैल्यू है वन अपॉन टू, ये वाली वैल्यू है, वन अपॉन टू का रेसिप्रोकल टू अपॉन वन, तो सिंपली टू। यहाँ है वन अपॉन रूट टू, इसका रेसिप्रोकल करोगे तो ये क्या हो जाएगी, मैंने एज इट इज ही वैल्यू लिख दी, root two upon one that is root two. इसको रेसिप्रोकल करो, सीधा कर दो, रूट थ्री बाई टू का क्या हो जाएगा, टू अपॉन रूट थ्री, ठीक है। फिर आएगा बेटा इसका रेसिप्रोकल, वन का रेसिप्रोकल वन ही रहेगा, डन। अब सीकेंट क्या होता है, किसका रेसिप्रोकल होता है, कोस का, तो सिंपली वन, ये क्या हो जाएगा रूट, ये पूरे के नीचे रूट नहीं है, ये सिर्फ किसके ऊपर है रूट, थ्री के ऊपर है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, two upon root three, done. ये क्या हो जाएगा बेटा, इसको रेसिप्रोकल कर दो, रूट टू अपॉन वन या root two. Next is one by two, one by two का reciprocal two by one, that is two. फिर से वही प्रॉब्लम, इसका रेसिप्रोकल करोगे तो वन अपॉन जीरो, तो क्या आएगा बेटा, नॉट डिफाइंड, ठीक है। अब मैं एक और चीज़ बताती हूँ, जैसे साइन और कोस एक दूसरे के उल्टे थे कि मतलब ये जो इसमें वैल्यू आएगी ना, कोस में यही वैल्यू नीचे चली जाएगी, या कह दो या इन वैल्यू को हम ऊपर लेके गए थे, यहाँ से नीचे से वैल्यू लेके ऊपर गए थे। सेम हमारे कोसेक के साथ भी है, क्योंकि कोसेक और सेक, कोसेक, कोसेक क्या है तो साइन वाला ही ना, उसका रेसिप्रोकल। तो जो ये काम करेगा कोस के साथ वही कोसेक किसके साथ करेगा, सेकेंड के साथ। तो देखो वही आ गया, यहाँ से देखो उल्टा लिखना शुरू करने को बोला था ना मैंने, जैसे ये साइन की वैल्यू आप नीचे से ऊपर लिख दो, वही आ रहा है। देखो बेटा ये देखो यहाँ वन है, यहाँ वन है, यहाँ टू बाई रूट थ्री है तो ये भी रूट टू बाई, फिर आएगा रूट टू, फिर क्या आएगा टू, फिर नॉट डिफाइन, समझे। अब ये एक दूसरे के वही है, नीचे से लिख दो एक की वैल्यू निकाल के। टेन में फिर वही प्रॉब्लम आएगी, कोट का रेसिप्रोकल है ना, या कोट कह दो टेंजेंट का रेसिप्रोकल है, फिर इसका रेसिप्रोकल लिखोगे तो बेटा वन बाई जीरो, तो क्या आ जाएगा नॉट डिफाइंड. फिर इसका रेसिप्रोकल करो रूट थ्री, इसका रेसिप्रोकल वन, इसका रेसिप्रोकल करो तो वन अपॉन ये हो जाएगा। अब यहाँ पर आती है बात, ये क्या था, मैंने इसलिए इसको इरेज नहीं किया था, अदरवाइज मैंने सारी कैलकुलेशन को इरेज किया था। ये इसलिए नहीं किया था कि नॉट डिफाइन क्या होता है वन अपॉन जीरो। इसका रेसिप्रोकल करो बेटा एक बार, करो करो, इसका रेसिप्रोकल हो गया जीरो अपॉन वन, उल्टा हो गया ना। अब देखो किसी जीरो ऊपर है उसको किसी से भी डिवाइड करो, क्या फ़र्क पड़ना है, उसने आंसर तो कितना ही देना हमें, जीरो। अब आ गई आपको अच्छे से ये बनाना। और यहाँ पे भी देखो ये उल्टा ही है, यहाँ पर टेंजेंट में लास्ट में नॉट डिफाइन आया था, या नॉट डिफाइन जहाँ भी होगा वहाँ हम इन्फिनिटी लिखेंगे, ठीक है, जहाँ जहाँ नॉट डिफाइन होगा वहाँ इन्फिनिटी, ठीक है। बुक में हमें नॉट डिफाइन है तो इसको इन्फिनिटी भी लिखेंगे। तो देखो यही वाला है, नीचे से ऊपर वैल्यू जाना शुरू की, ये 90 पे थी ना तो कोट में ये जीरो पे, ये 60 पे थी तो 30 पे, फिर 1, फिर ये, फिर ये, ठीक है। तो बेटा मुझे उम्मीद है आपको ये टेबल बनाना अच्छे से आ गया होगा, और बाकी जितने भी फॉर्मूलाज मैंने कराए हैं उन्हें अच्छे से लर्न कर लो, रिटर्न प्रैक्टिस करो बिना देखे, तो ट्रिग्नोमेट्री की जो एक्सरसाइज है वो आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगने वाली है, ठीक है बेटा। तो अगर आपको ये सारा समझ आ गया है तो ठीक है, अदरवाइज एक बार वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके पीछे करके देखो। तो बेटा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो इसे सब, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं सबके साथ शेयर कीजिए।